سبق 30 اعادہ। यहाँ एक जुमला दिया है और आपने इसे पढ़ने की कोशिश करनी है। क्या लिखा है ये? नौकर, नौकर को घूर के ना देखो। दोबारा पढ़ें। नौकर को घूर के ना देखो। अब इस जुमले को पढ़ें। रील का धागा नीला है। दोबारा पढ़ें जुमला। रील का धागा नीला है। बिल्कुल सही। क्या आप इस लाइन को पढ़ सकते हैं? ले ना। कौन कौन सी आवाज़ें हैं? ले ना। अब इन्हें मिलाएं, क्या लफ्ज़ बनेगा? लेना। बिल्कुल सही, लफ्ज़ बन गया लेना। चलें ये जुमला पढ़ें। सैर के बाद अपने पैर धो लेना। दोबारा पढ़ें। सैर के बाद अपने पैर धो लेना। ये जुमला पढ़ें। हौज़ पर जाओ और आड़ू धो लाओ। दोबारा पढ़ें जुमला। हौज़ पर जाओ और आड़ू धो लाओ। बिल्कुल सही। ये क्या लिखा है? चूल्हा जलता है। दोबारा पढ़ें। चूल्हा जलता है। आगे क्या लिखा है? खाना पकता है। दोबारा पढ़ें जुमला। खाना पकता है। चलें अब इसे पढ़ें। कह ता। दो आवाज़ें हैं, जब इन्हें मिलाएं तो फिर क्या लफ्ज़ बनेगा? कह ता, कहता। बिल्कुल सही लफ्ज़ बन जाएगा कहता। आगे एक जुमला लिखा है, इसे पढ़ें। तोता कहता है। आगे क्या है? आ जा। यहाँ से दोबारा पढ़ें। तोता कहता है। आ जा। चलें अब आप इस जुमले को पढ़ें। इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। दोबारा पढ़ें इस जुमले को। इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। बिल्कुल सही। अब यहाँ देखिए एक जुमला लिखा है, पढ़ें इसको। यूसुफ का एक भाई यूनुस है। दोबारा पढ़ें जुमले को। यूनुस, माफ़ कीजिएगा, क्या लफ्ज़ है ये? यूसुफ का एक भाई यूनुस है, बिल्कुल सही। बताइए ये किसकी आधी शक्ल है? लाम की, बिल्कुल सही। और इसके नीचे कौन सी अलामत है? ज़ेर की। इसे कैसे पढ़ेंगे? ली। और आगे ख। ये खे है और इसकी आवाज़ क्या होती है? ख। कौन सी दो आवाज़ें हैं? ली, ख। दोनों को मिलाएं, लिख। बिल्कुल सही लफ्ज़ बन गया लिख। अब आगे देखें, लिखा है यहाँ लिख और उसके आगे क्या है? ना। बिल्कुल सही। तो देखें दो आवाज़ें हैं, लिख ना, दोनों को मिलाएं, क्या लफ्ज़ बना? लिखना। बिल्कुल सही लफ्ज़ बन गया लिखना। लिखना, लिखना। और अगर लिख के साथ ता आ जाए, ता को मिलाया जाए तो फिर क्या लफ्ज़ बनेगा? लिख ता, लिखता। लफ्ज़ बन गया लिखता। अब आप इसको पढ़ें, क्या लफ्ज़ लिखा है? पढ़ता, पढ़ता। देखिए हे की आवाज़ आगे तेज से मिल रही है, ये जो दो चश्मी हे है इसकी आवाज़ तेज से मिल रही है। दोबारा पढ़ें इस लफ्ज़ को, पढ़ता। हे की आवाज़ आगे तेज से मिल रही है। इसी तरह अब अगले लफ्ज़ को पढ़ें, पढ़ते। देखिए रे अलग है और हे की आवाज़ आगे कहाँ मिल रही है? ते से मिल रही है। पढ़ते, पढ़ते। पहला लफ्ज़ है पढ़ता, दूसरा लफ्ज़ है पढ़ते। इस जुमले को पढ़ें, ख़त लिख दो। दोबारा पढ़ें, ख़त लिख दो। बिल्कुल सही। ये क्या जुमला है? आज याला बारी हुई। दोबारा पढ़ें जुमला, आज याला बारी हुई। आपको पता है कि याला बारी क्या होता है? सोचकर बताइए।
बारिश के साथ जब छोटे छोटे बर्फ़ के टुकड़े हमें आसमान से नीचे गिरते नजर आए तो वो याला बारी होती है। जुमला पढ़ें। धूप तेज है। दोबारा पढ़ें जुमला। धूप तेज है। अगला जुमला क्या है? बाहर कौन आया है। चलें दोबारा पढ़ें जुमले को। बाहर कौन आया है। अब इस जुमले की बारी है। बर्तन धो कर रखना। दोबारा पढ़ें। बर्तन धो कर रखना। बिल्कुल सही। चलें अब इस आखिरी जुमले को पढ़िए। दिन गिन रख। दोबारा पढ़ें, क्या है ये? दिन गिन रख। बिल्कुल सही। आपने इस वीडियो को दोबारा देखना है और पढ़ने की कोशिश करनी है।